गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम पाठ तेरह जीवन तथा रहन सहन में मैदानी भागों का रहन सहन के बारे में जानेंगे। प्रदेश का जो मध्य भाग है वो सबसे ज़्यादा घनी आबादी वाला है। यहाँ खेती जो है यहाँ के लोगों का मुख्य व्यवसाय भी है। इनके मकान अधिकांशतः कच्चे हैं, फूस और खपरैल से बने हुए हैं। अब तो यहाँ पक्के मकान भी बनाए जा रहे हैं। प्रत्येक गांव मुख्य सड़क से जुड़ने के कारण उद्योग धंधों का बहुत अच्छा विस्तार भी हो सका है। चावल, दाल, रोटी, सब्जी, दूध, मक्खन, दही यहाँ का मुख्य भोजन है। पुरुषों का जो पहनावा है धोती, कुर्ता, पजामा, सदरी, पैंट और बुशर्ट है। स्त्रियाँ घाघरा, चोली, ओढ़नी के साथ साथ साड़ी, ब्लाउज भी पहनती हैं। ये इनका उत्तर प्रदेश के मैदानी भागों का पहनावा है। इसके मध्य भाग का पश्चिमी हिस्सा पूर्वी की अपेक्षा अधिक खुशहाल है। यहाँ के लोग अधिक परिश्रमी होते हैं और अपने परिश्रम पर ही विश्वास रखते हैं। नई तकनीक, उन्नत खाद और बीज के प्रयोग से खेती में अधिक उत्पादन करते हैं। यहाँ पानी, बिजली, सड़क की भी बहुत अधिक और अच्छी सुविधाएँ भी उपलब्ध हैं। यहाँ पक्के और गांव और किसान संपन्न हैं। मकान यहाँ के पक्के हैं और यहाँ के किसान और गांव बहुत ज़्यादा संपन्न हैं। कल हम पठारी भाग के रहन सहन के बारे में जानेंगे।